नमस्कार आप सब का स्वागत है 12 दिसम्बर को क्रिकेटर युवराज सिंग का 36 बर्थडे हैं टीम से बाहर चल रहे युवराज की अब वापसी मुश्किल लगती है लेकिन उन्होंने इसकी उमीद नहीं छोड़ी है 2011 वर्ल्ड कप में टीम इंडिया के हीरो रहे युवराज का क्रिकेट करियर खत्म होने के पीछे इम एस दोनी को विजर माना जाता है कहा दाता है कि उन्होंने कई खिलाडियों का करियर खत्म किया जिसमें युवराज भी एक है युवराज के पिता युगराज सिंग ने भी दोनी पर उनके बेटे का करियर खराब करने के आरोप लगाए हैं युवराज सिंग 2011 वर्ल्ड कप में मैन आफ तूर्ना में इंट रहे थे उन्होंने 9 मैचों में 90.5 के जबरदस्ते व्रेट से 362 रन बनाए थे उन्होंने 15 विकेट भी जटके थे सीरीज के दोर आंड युवराज को कई बार खून की उल्टी भी हुई लेकिन वो टीम इंडिया को वर्ल्ड कप जिताने के मिशन में लगे रहे 2 अप्रेल 2011 को टूर्ना में खत्म होते ही युवराज के साथ ही फैंस के लिए उन्हें कैंसर होने की खबर किसी जटके से कम नहीं थी वर्ल्ड कप के तुरंट बाद युवराज अपने ट्रीट में जुट गए इसके लिए उन्हें अमेरिका तक जाना पढ़ा युवराज की बिमारी ने ही उनके करियर पर सबसे बड़ा ब्रेक लगाया यदि ऐसा नहीं होता तो वर्ल्ड कप के बाद युवराज जिस बॉम में थे उन्हें रोक पाना आसान नहीं होता बीमारी के कारण उनकी लयर टूटी और करियर पर करीब 20 महीने का लंबा ब्रेक लग गया 2011 से 2012 तक युवराज ने कैंसर से चंग लड़ी अप्रेल 2012 में वो इंडिया लोटे और क्रिकेट फील पर फिर से खुद को ढालने की कोशिश की युवराज को जल्द ही कप्तान दोनी ने टीम में वापसी का मौका दिया दिसंबर 2012 में पाकिस्तान के खिलाफ वनटे सीरीश के लिए उन्हें टीम में शामिल किया गया वापसी के बाद अपने पहले ही मैच में युवराज सिंग सिर्फ दो रन बना सके हाला कि इसके बाद भी वो टीम में बने रहे दोनी ने उन्हें एक दो नहीं बलकी 2013 में पूरे साल खिलाया और कुल 19 मैचों में मौके दिये लेकिन तब युवराज जो वर्ल कप वाली फॉम में नहीं दिखे 19 में से सिर्फ दो मैचों में ही वो हाफ सेंचुरी लगा सके इसके बाद उन्हें टीम से बाहर कर दिया गया